ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ।
हेलो।
ਭੈਣ ਚੋ ਕੁੱਤੀ ਔਰਤ ਹੈ।
हेलो।
ਭੈਣ ਚੋ ਕੁੱਤੀ ਔਰਤ ਹੈ। ਚੋਦ ਜਈ ਤੂੰ ਚਲਾਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ ਤੂੰ ਚਲਾਕੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ।
हे व्हाट्सअप गाइस हम फिर वापस आ गए आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। तो दोस्तों, इस वीडियो में हसन निसार हसन निसार को आप अच्छे से जानते होंगे अगर आप पाकिस्तानी मीडिया को फॉलो कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन का जो इलेक्शन हुआ है, उसमें अगर कोई भी जीते, हसन निसार का रिएक्शन आया। अगर आप वीडियो का मेन हिस्सा देखना चाहते हैं तो वीडियो सीधा एक मिनट स्किप करके स्टार्ट कर सकते हैं और सीधे वीडियो के मेन भाग पर पहुँच सकते हैं। तो दोस्तों, हसन निसार को आप बहुत अच्छे से जानते हैं। अगर आप पाकिस्तानी मीडिया को फॉलो कर रहे हैं, हसन निसार जो कि काफ़ी गजब के प्रवक्ता हैं, अभी हाल फ़िलहाल में ये कुछ वैसे नहीं रह गए हैं जैसे पुराने थे। ये इमरान खान की पार्टी के जब फाउंडर मेंबर में से एक थे तो अब इमरान खान के ख़िलाफ़ इतना खुल के नहीं बोलते हैं। आपने देखा होगा ना आर्मी के, आर्मी पर बोलते हैं। जब नवाज़ शरीफ की गवर्नमेंट थी या जरदारी की थी, आप इनके पुराने वीडियो देखे होंगे तभी उनके फ़ैन बने होंगे। लेकिन अगर आप इनको पिछले एक दो साल से फॉलो कर रहे होंगे तो ये काफ़ी हिपोक्रेट हो चुके हैं। आप।
कि जो बाइडन जीते या डोनाल्ड ट्रंप जीते आप समझते हैं हसन निसार साहब को ख़ास फ़र्क पड़ेगा कोई भी वहाँ पर इकतदार में आता है?
देखें भाई दुनिया में इंसानों की अक्सरियत जो है वो तमाशबीनों की है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि कमियों को चौधरियों के मामलात से ख़ासी दिलचस्पी होती है। उन्हें एक दूसरे के मामलात से इतना लेना देना नहीं होता जितना वो चौधरियों के मामलात में इंटरेस्टेड होते हैं। तो पूरी दुनिया की प्रैक्टिकली सूरत हाल यही है। रह गया आपका सवाल, फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा तो फ़र्क क्या पड़ेगा, वो तो सुपर पावर है, बड़ा स्लाइड करेगा तो वो दूसरी पोजीशन पे आ जाएगा, हालांकि दूर दूर तक उसके कोई इम्कानात नहीं है। तल्लुकात का जो है मामला वो दोनों फरीकैन उसमें ज़िम्मेदार होते हैं। अब उनके और आपके दरमियान जितना गैप है, और एक, एक दो किताबें हैं, मुझे पता होता आपने क्या सवाल करना तो मैं निकाल के रख लेता आपको दो चार पैराग्राफ। अमेरिका के साथ आपके ताल्लुकात की तारीख इतनी बेचारी गई गुजरी और शर्मनाक है जिसका हिसाब ही कोई नहीं है। आप तो प्रैक्टिकली उसके टुकड़ों पे पले हुए हों। अनाज वो भेजते थे और वो पता नहीं पाक अमेरिका दोस्ती, वो शेक हैंड होता था। मुझे याद है, I was a school going kid, उसके ऊपर वो इधर एक वो जो दो हाथों में से एक के ऊपर वो अमेरिकन फ्लैग, एक पे पाकिस्तानी फ्लैग, लिलकड़ियाँ लेते रहे आप। ज़बरदस्ती आप अमेरिका में आपने घुसने की कोशिश की। आपने उस वक्त भी बहुत अजीबो गरीब, बहुत ही फजूल तरीके से इस बात को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की कि जी हमारा तो मज़हब जी जो है, जो है कम्युनिज्म की इजाज़त नहीं देता, हम रशिया के ख़िलाफ़ आपके मुलाजम हैं, आपके ग़ुलाम हैं, नौकर। पूरी आपकी हिस्ट्री है कैसे कैसे रिमार्क्स उन, उन लोगों ने नहीं दिया कि ये डॉलर के लिए अपना फ़लाँ भी बेच खाएं।
जी।
ये सारी तारीख है आप लोगों की। तो आपके उनके साथ ताल्लुकात का दारोमदार आपकी स्ट्रेंथ पे है। अगर आप किसी जोगे हैं तो जिस मुसाफे में, जिस हाथ में कशकोल हो दोनों हाथों में, वो मुसाफा करने के काबिल नहीं होता, वो सिर्फ सर झुकाता है बस। तो आप किसी काबिल हो जाओ, ताल्लुकात की नौइयत बदल जाएगी। ये कौन सी बात है? It's a matter of very simple basic common sense. अगर आपका हाल ये गदागरों वाला ही रहना है, भिखारियों वाला ही रहना है, तो जाहिर है तो आपका ताल्लुक भी, nature of your relationship will be the same.
बिल्कुल सही है, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि वहाँ पर कोई तब्दीली से मामलात नहीं बदलेंगे, यहाँ पर जब हम खुद बदलेंगे तो फिर वहाँ पर जो भी होगा वो बात बदल जाएगी।
तो इसलिए ये नहीं है। हाँ जी,
हसन निसार साहब, इस वक्त सोशल मीडिया पर बड़ी एक बात चल रही है, वहाँ पर जो इंतखाबात हुए, डोनाल्ड ट्रंप ने सुप्रीम कोर्ट जाने की बात की है, वो एवरी वोट काउंट्स की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग लिख रहे हैं कि जी वो बयानिया जो पाकिस्तान में शुरू हुआ था कि वोट को इज़्ज़त दो, वही बात अब मोर और लेस अमरीका तक भी कही जा रही है और इवेंचुअली वोट को इज़्ज़त पूरी दुनिया में मिलेगी। इस पर क्या राय होगी सर आपकी?
इट्स नॉनसेंस। वोट को भी इज्जत क्या है, इंसानों की अक्सरियत क्या होती है? मैं तो इस ढोंग का डे वन से, और ये नहीं कि मेरा कोई इख्तलाफ या इत्तफाक या फलाना, no, intellectually it's it's incorrect. इंसानों की अक्सरियत कैसी होती है आपको नहीं पता, ये मुझे नहीं पता। लाइट चली गई थी अमेरिका में एक दफा, तो क्या हुआ था? जानवर हैं, आज भी वहां का देख लो, हमसे बेहतर जानवर हैं। वो वो सर्कस के जानवर हैं, वाइल्ड नहीं है। हम अभी जंगलों में हैं, वो जरा थोड़े ट्रेंड हैं, हमसे थोड़े बेहतर हैं। मैं कल भी किसी को एक्सप्लेन कर रहा था कि।
तो यहाँ पर वीडियो का होता है दी एंड। आप यहाँ से वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो छोड़कर जाने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आपने हसन निसार जी को सुना। हसन निसार का क्लियर कहना है पाकिस्तान को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, पाकिस्तान को मांगना भीख ही है, चाहे कोई आए, सुपर पावर का राष्ट्रपति कोई भी बने, पाकिस्तान को कोई भी फ़र्क नहीं पड़ना। पाकिस्तान के पुरखों ने भीख मांगी, पाकिस्तान के आने वाली नस्लें भी भीख मांगेगी, ऐसा हसन निसार ने बोला है। हालांकि आपको बता दूं, हसन निसार के आपने पुराने वीडियो देखे होंगे जो यूट्यूब पर पड़े दस दस साल पुराने वीडियो हैं, जिसमें वो भारत के लिए बातें करते हैं, सब कॉन्टिनेंट के, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बारे में बात करते हैं, तो उनकी बातें आप सुनकर काफ़ी इम्प्रेस हुए होंगे और आप हसन निसार को काफ़ी सुनना चाहते हैं। हसन निसार की व्यूअरशिप भी बहुत ज़्यादा रहती है। हसन निसार से बहुत ज़्यादा इंडियन सवाल भी पूछते हैं, ईमेल करते हैं इनको, आपको पता होगा, आपने इनको प्रोग्राम अगर फॉलो किए हों। लेकिन हसन निसार कुछ दिन से पुराने हसन निसार नहीं रह गए। हसन निसार अब बहुत बदल चुके हैं जब से इमरान खान की पार्टी की सरकार आई है। और हसन निसार अब ये ऑब्वियसली पाकिस्तान में अगर इनको रहना है तो अब ये उतना खुलकर बात नहीं कर पाते हैं। आपको पता है इमरान खान की पार्टी जब से आई है तो बड़े बड़े जर्नलिस्ट जो खुलकर बात करते थे, या तो उनकी जॉब चली गई है या तो उनको कंप्रोमाइज़ करके, जैसे रॉब क्लासरा लगभग एक डेढ़ साल से कोई जॉब नहीं की थी उन्होंने, लेकिन अब कुछ बनी होगी इनकी पार्टनरशिप तो अब उतना खुलकर वो भी नहीं बोलते हैं, अब उनको कुछ काम मिला है। तो हसन निसार को सब कुछ रियलिटी पता है, इसलिए हसन निसार अब उतना खुल के बोलते नहीं है। हालांकि हसन निसार अगर पहले कश्मीर की बात करते थे तो उसमें बलूचिस्तान भी ऐड करते थे, लेकिन अब हसन निसार बलूचिस्तान को कभी ऐड ही नहीं करते, सीधा कश्मीर जुर्म ये वो। हसन निसार ने कुछ दिन पहले एक कॉन्ट्रोवर्शियल कमेंट दिया था कि सऊदी अरब में अरबी मंदिर बनाने की बुत परस्ती की परमिशन क्यों दे रहे हैं, जबकि वहाँ पर बुतों को तोड़कर ही इस्लाम बना है। ऐसा कुछ इन्होंने बयान दिया था, शायद मैंने अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड किया था, आपने देखा भी होगा वीडियो। तो आप हसन निसार को समझ सकते हैं आप किस तरीके की हिपोक्रेट हो चुके हैं। और हसन निसार का आज का बयान तो ऑब्वियसली रियलिटी है, पाकिस्तान को क्या फ़र्क पड़ना, पाकिस्तान अमेरिका से भीख मांगी, अब चाइना से भीख मांग रहा है, अब पता नहीं आगे किस किस से भीख मांगेगा। अभी पाकिस्तान में बायकॉट फ्रांस का बहुत बड़ा आपने देखा होगा धरना प्रदर्शन जलसा हुआ था। अब पाकिस्तान अमेरिका के जो जो बाइडन राष्ट्रपति अगर बनते हैं, अब डेफिनेटली बनेंगे ही जो रिजल्ट दिख रहे हैं, तो पाकिस्तान के सोशल मीडिया में यूथ इतना ज़्यादा सेलिब्रेट कर रहा है जैसे कि मतलब उनको कश्मीर मिल गया हो। वो सोचते हैं कि जो बाइडन उनको कश्मीर दिला देंगे। हालांकि जो बाइडन के कुछ ऐसे पुराने बयान हैं जिसमें वो पाकिस्तान का सपोर्ट करते हुए भी दिखते हैं, लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। आपको भी क्लियरली पता है अमेरिका और भारत स्ट्रेटजिक पार्टनर है, मिलिट्री पार्टनर है, तो ऐसा कुछ होने वाला है नहीं, आपको पता है सब कुछ। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो का होता है अंत। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों। अपने कमेंट में सुझाव देना ज़रूर, सही समझे तो दें।